अगर आपको ये विडियो अच्छा लगा, तो थैंक्स पर जरूर क्लिक करें और अपना प्यार भेजिए हमेशा मुझे ही इंतिजार करवाते हैं, आने दो आचुले, एक एक चीज का हिसाब लोंगी मैं साहबजादे अब आ रहे हैं, पूरे एक घंटे बाद सॉरी यार थोड़ी देल हो गई मुझे नहीं करनी बाद, पूरा एक घंटा हो गया यहां खड़े-खड़े आड़ी बड़े मुश्किल से यहां पहुचा हूँ, पता नहीं कहां-कहां से घंट यहां पहुचा हूँ मैं क्यों? क्या हुआ? पता नहीं कोई मेरा बीचा कर रहा है हरीश, मुझे बहुत दर लग रह है, अब क्या होगा? मैंने सोच लिया है कि कल में ये शेय छोड़कर चला जाओंगा हरीश तुम मुझे छोड़कर जाओगे मेरा क्या होगा तुम हमेशा ऐसी बाते क्यों करती हो हाँ मैं क्या करू हरीश मुझे बहुत डर लग रहा है बुरे बुरे ख्याल हा रहे हैं दिमाग में मैं और डर डर कर जी नहीं सकता एक एक मिनिट मेरे लिए कीमती है मगर अभी कहा जा रहे हूँ पता नहीं कोछ देर के लिए अकले रहना चाहता हूँ सुनो हरीश मेरी बात तो सुनो हरीश हरीश सामान तो सब है ना दाला तोड़ में क्या पहली बार चोरी कर रहे है मैंने एक एक चीज मेरे हाथों से रखी है चल एरिया काफी नहाय है महाच्छा माल मिलेगा यहाँ आज का तीन तो शुब है यार इना ताला थोड़े काफी माम में चल लोग चल लोग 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 आपका बहुत-बहुत शुक्रिया सर आपकी वज़े से ड्रक्स बेशने वाले नए गैंग का पता चल गया आपको बचाने की कोशिश कर रहा हूँ बहुत-बहुत शुक्रिया सर ओके शुक्रिया सर ओके शुक्रिया जानता हो तोने यह तो वही चोरे सुरेश जेव कत्रा सुरेश है ना आपका यहां भी काम करने आयो यह सुद्रेगा नहीं पुट्टे की तरह से लगी में रखो लगी निकालने के बाद टेड़ी की टेड़ी यहां क्या कर रहो और कल हमने एक लाश देखी सर किसकी लाश पता नहीं साब पोंता हो लेकिन उसके च्छाती में से खून निकल रहा था उस लाश के च्छाती में से खून निकल रहा था क्या तुमने लाश के आस-पस किसी को देखा नहीं से हम तो उस दुकान में चोरी करने गए थे वही पर हमने लाश देखी प्रड़ी आपर कर दो कर दो दो। टाप ए लाकर के के लिए एक ये लिए लाच एफ मेज़े हो on फुली नगी है वह ताद गिए आट अगर अदमी यहां पर खड़े रहता तो उसे यहां पर कहीं से भी कोई भी गोली चला सकता था रस्टेपर से भी यहां तक के सामने वाले उस बिल्डिंग से भी नहीं बस इसे दूर से नहीं नज्दीक से गोली मारी है क्या नज्दीक से हाँ तो कैसे इसके कपड़ों पे और इसके घाव के आज पास मुझे जन पाउडर जिला इतनी नज्दीक से लगग तीन चार्फित की दूरी से मुझे तो लगता है कि यह कुनी एरादा करके आज एक गोली मारे का क्योंकि आज पास देखने से तो ऐसा लगता नहीं कि कहीं कोई लडाई जगना हुआ उसे एक दाम करो से जिए या कद दुकान अरो से पूछता करो देखो कुछ पता चलता है का तीन किसने किसने मारा होगा इसे सर यह दुकान मारा कह रहा है कि इसने किसी लड़की को इस लड़के के साथ देखा था सर तुमने उसे पहले कभी देखा है जानते हो से नहीं सर नहीं देखा अच्छा यह बता क्या हुआ क्या था क्या देखा तुमने कुछ नहीं सर कल रात यहां पे एक लड़की खड़ी हां सर जरूर उसी लड़की ने इस लड़के को मारा होगा सर अच्छा उसे ने मारा होगा इस इतने यकिन के साथ कैसे कह सकते हो मैंने यहां से गाड़ी निकाली सर तो उस वक्त लड़का नीचे निकल गया था और वह लड़की उसके पीछे जाके रो रही थी सर जी तुमने इस लड़की दिखती कैसे याद है? सर, अंधेरे में कुछ देख नहीं पाया, सर. लेकिन वो लड़की की पास्राद, सर, एक शोडर बैक था, सर. बैक? सर, कहीं आप इस बैक की बात तो नहीं कर रहे है, सर? देखो, सर, देखो, क्या है अंधेरे? सर, कहाँ पर मिली है बैक तो बैक की? सर, यहीं नीचे सीडियों पर मिला था यह यहाँ पर, सीडियों पर? जी, सर. सर, लगता है, इस लड़की को अलग-अलग जगाओं के स्केचिस बनाने का बहुत शॉक है. बी-बी के मखबर है के भी स्केचिस बना रखें इसने हैं. स्केचिस? हरीश, साडी का सेल्फ उमदे है. एक काम करो, उस पैटरी साडी के शोरू में जाकर के पता लगाओ, इस हरीश के वारेटी. देखो इसकी किसी के साथ कोई दुश्मन ये वगरा थी क्या, और हम बी-बी का मदबरा जाते हैं, पता लगाते हैं क्या किसी ने इस लड़की को देखा है क्या? जलो, बी-बी के मदबरे इतक तो आई गए, अब देखते हैं, उस लड़की के बारे में हमें क्या पता चलता है? उस ताश करेंगे तो कुछ, पता चल जाएगा सर? नहीं, बिलकुल, देखते हैं ला अंदर? आहा, क्या खुबसूरत बी-बी का मखबर आये सर, यहां आउरंगाबाद में? रे रेक, यह सिर्फ आउरंगाबाद में मशूर नहीं, दुन्या अबर से लोग आते हैं इस मखबरे को देखने के लिए, और पता है, यह किस ने बनाया? आउरंगे बाच्छा के बेटे आजम शाह ने अपनी मा की याद में बनवाया आई है, हाँ, तर एक बात है, यह मखबरा पर एक तम ताजमेल जा सालत है, बिलकुल, ताजमेल का ही रेप्लिका है, हाँ, एक दाउंग, चौना सार, हाँ, हमें जो लड़की का बैग मिला है, उसमें से यहां के कुछ स्केचेज मिलें से, हो सकता है कि वो लड़की यहीं पर आके, इस खुबसूरत मखबरे के स्केचेज बनाती होगी, हाँ, बिलकुल, हो सकता है, देखते हैं यहां पूछताच करें, किसीने तो जरूर से देखा होगा, सर, यहां आसपास गाइड वगरा घुमते रहते होंगे रहां, पर उनसे पूछेंगा तो सब कुछ पता चल जाएगा, देखते हैं, आये सर, इस खुबसूरत मखबरे की साथ आपकी तस्पीर निकालता हूँ, इसकी हिस्तित बताता हूँ, देख़ा हम इ से देखो, क्या इस बैक को तुमने किसी के साथ देखा है, हाँ, मैननी इस बैक को देखा है, का पर? एक लड़की के पास, लड़की कहा ह suspect, तुम जानते हैं उस लड़की को, नहीं पूर यहां पर आ बैट जाती थी, यहां पर बैटकर क्या करती थी वो? यहां पर बैटके वो इस खूबसूरत मगमारे की स्केचिस निकालती थी कभी इस साइड से, कभी उस साइड से, कभी पीछे से चारा एंगल से वो स्केचिस निकालती थी सर और कभी-कभी मैं भी उसके बाजो में जाके बढ़ जाता था क्या-क्या बाते करती थी वो तुमसे वो अक्सर दॉलताबाद किले के बारे में बात करती थी सर यहां बैठकर वो दॉलताबाद किले के बारे में बात करती थी हाँ सर वो बहुत खूबसूरत किला है अगर आप जाके देखेंगे न तो आप भी उसके बारे में बात करेंगे अच्छे एक बात बताओ क्या वो यहां अकेली आती थी या उसके साथ कोई और भी आता था कभी जबी उसको छोड़ने के लिए एक लड़का आता था कौन था वो लड़का तुम जानते हो से नहीं मैं नहीं नहीं जानता था अच्छा तुमने देखा अगर है उसे तो उसका खुलिया तो बता सकते हो दिखता कैसा था हां गोरा गोरा था कद साड़े पाच फुट होगा और माथे पे चोट का निशान था एक लिए तो ठीक वै उसके लिए माथे पर चोट का निशान था बिल्कुल वैसा ही नड़की कर लगा है एक काम करते हैं दौलताबाद के किले में चलते हैं वह पर जरूर कुछ न कुछ तो पता चली जाएगा जाजर जो लाश के पास से हमें काट बिला था उस पेटनर्स तुहीं का लिख रहा है ना हाँ हरी शेहीं पर काम करता है भाई सब यह यहाँ पर मैनेजर कौना है मैनेजर आगे गया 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 है सामने हाँ हाँ अब जो भी तस्तों आएगा ना उचे उपर बेज दे उपर भी काफी सारा माल रखा हुआ ठीक है स्क्यूस मी येस मैंड़ आप उपर की तलब चले जाएगे उपर भी अच्छी साडिया रखी हुए हम लग यह साडिया खरीदने ने आए हैं कुछ पूछने आए हम लोग C.I.D. से हैं C.I.D.? तुम चले जानो बोलिया मैडब कुछ गल्ती हुए क्या हमसे आपसे कोई गल्ती नहीं हुए हम हरीश के बारे में कुछ पूछताज करने आए क्या किया उसने? हरीश ने तो कुछ नहीं किया लेकिन हरीश की मौत हो गई है उसका किसने खुण कर दिया खुण? सर किसने किया उसका खुण? वही पतालगाने हम यहां बराए है उसकी किसी के साथ कोई दुश्मनी या कोई लड़ाई जगडा? नहीं उसका किसी के साथ लड़ाई जगडा तो नहीं हुआ था वो बस अपने काम से काम रखा करता था फालतू बातों में तो उसका ध्यानी नहीं था मगर मगर क्या? कुछ दिनों से वो काफी परेशान रहा करता था कस्टमर कोई भी आता था उसे बहुत घूर घूर के देखा करता था तुमने पूछा नी? क्या बात थी? सुना है कभी देखा नहीं अच्छे ये यह नभी कहा रहता है कुछ मालूम है नहीं हमने घर तो कभी उसका देखा नहीं लेकिन यहीं से करीब करीब 20 मिनिट की दूरी पर उसका घर है अच्छे हरीश का नंबर तो होगा ना तुमारे पास जो उस एक बात है क्या कला कारी है कितना वक्त लगा हुआ यार किला बनाने में हाँ यार कितने सालों लगे होंगे ना कुपसूरत किला बनाने में यार वह दिए वाच्मन से पूछ कूँ उसने देखिये कि उस लड़की को यह सुनिए हम लोग सी आईडी से अपने किसी लड़की को आते या जाते हुए देखा है जिसके पास ऐसा बैग हो त्यान से देखिए सर इस बैग वाली लड़की को मैंने देखा है यह हमेशा यहाँ पर आकर मिनार वगेरे की ड्रॉइंग बनाती रहती थी यह हमेशा भारत माता मंदीर में आकर बैठती थी अब मगर मगर? क्या मगर क्या? कुछ कहना चाते हो? सर जी एक औरत और यहाँ पर आती जाती रहती औरत? वो बता रहे थी कि वो लड़की को थोड़ी परेशानी है परेशानी? किस बात की परेशानी? सर वो मुझे नहीं मालूप आपको वो औरती ठीक ठाक बता सकती है का परेवा? स अज़ दिखिए सर यहाँ से एक तेड़ किलो मेटर चलो तुम भी चलो हमारा चलो सर अब आपने एड़ने बर मैं काम करता हूं यहीं पर रुख जाता हूं आसपास ही इंक्वाइरी वगरे करता रहूंगा वो भी तो दरूरी है ना हवा निकल गई है अब दैनी मैं फ्री एक यही व जग है जो आचमें ने रहता है चुप देखे है आपर कर देख जाए प्रहां देखों देखों, देखों यांदा, देखों आपकें, देखों आरो के दिकती हैं, पासु हा, वजया शानो हा, जो जो पुच तेगे, सुनिये, देखे, हम लोग C.I.D. से, आपसे कुछ पूछना चाहते हैं जिव, पूछिये देखे, हम एक लड़की के बारे में चाड़ना है जिसके पास ऐसा बैग है वो यहाँ पर आके इस कीले के स्केचिस बनाती है जिव, मैं इस लड़की को जानती हूँ फिर्टा नम है इसका किले के हर जगह का स्केच बनाया है उसने बहुत शौक है उसे स्केचिंग बनाने का जिव, वाच्वन हमें बता रहा था कि वो लड़की किसी बात को लेकर परेशान थी ऐसा आपने उसे बताया जिव, बहुत परेशान थी वो, पर अब पर, पर क्या, किस चीज़ से परेशान थी वो एक दिन जब मैं यहां आई तो मैंने देखा फिर्टा यही बैटी हुई थी और वो केच बना रही थी उसके स्काहत कब से आई हो? काफी देर हो गई ड्राइंग बनाना हो गया? यह अभी कुछ बाकि है थोड़ा सा बचा है, थोड़े से डिटेल्स पूरे कर लो, फिर हो जाएगा क्या हो अब तुम कुछ परिशान से लग रहे हो सब कुछ ठीक ठाक है ना? नहीं सब ठीक है लेकर मुझे तो इसे नहीं लग रहा नहीं मैं वो आज वो लड़की हमारे हथों से बचनी ने चाहिए देखो अंदर ही होगी आज चलो अंदर ढूँटे ढूँटे देखो अंदर, चारो तरफ देखो बचनी ने चाहिए वो आज तुने यहां पर लड़की को देखा किसी? नहीं एए नाटक नहीं जल्दी बोल कोई लड़की देखी दिरगवा यहापे मेरे सिवाँ यहाँ कोई लड़की है भी तो नहीं जूट मन दोलानी तो बाद में पच्ता होगी एए जल्दी बोल चला हाँ मैंसाच किसी अे टाईम कीवाट में लगा किदेरो वो बोल डुड़ी आल मैंने नहीं थेखा थैंना एए रोक रुक नीटेविड उनिमारदूं का नहींटा एए उड्लि नचा कोकर हेए रोक होचमन, होचमन, जल्दी चलो, वो लड़कियों ना, वहाँ पर रपाट का ड्राइंग निकलती थी, वो उसकी जान खते में, आप जल्दी चलो, वो लोग शायद उसे मार गालेंगे, वो मिनार की तरफ गया है, कहा है वो लोग? मिनार की तरफ गया, आप जल्दी चलो, चलो, हाँ, चलो, यहाँ पर तो कोई नहीं है, अभी, अभी यहीं पीत थी वो, वो जहाँ भी हो, सही सलामत हो, उसे कुछ भी नहीं होना चाहिए, देखो रिटा को कुछ नहीं होगा, बिल्कुल सही सलामत होगी, विक, जरा वाच्मन को लेकर आओ, यहाँ, यहाँ, आपर आने का और जाने का एक ही तो रास्ता होगा, जरो वाच्मन नहीं उन तीनों को देखा होगा, बिल्कुल, मगर सर, अभी तक पता ही नहीं चलाए कि वो तीन गुंडे रिटा के पीछे क्यों पड़े होए थे, पता चले इन गुंडों नहीं तो नहीं मारा उस लड़के को, इसके साथ लड़की थी, इसका फोन होगे, सर, अँगुंडों ने और लोगों को भी मारा है क्या, जिया, बहुत खतरनाफ लोग है, रिटा के बारे में सब कुछ जानते थे, जो कहां जाती है, क्या करती है, सब कुछ, अच्छ, अच्छ, यह, यह कप की बात है, जब यह गुंडे, रिटा का पीचा कर रहे थे, सर, दो दिन पहले की, दो दिन पहले की, इसका मतलब है, उस लड़के के मरने से दो दिन पहले, और शायद इसलिए वो दोनों चुप-चुप कर मिलते थे, डर के मारे अंधेरे मे शायद उस दिन डर के मारे चुप गए होंगे, और वही पर मार दिया उस लड़के को उनोंने, क्या उन तीनों का हुलिया बता सकती हो, मेरा मतलब हो दिखते है कैसे है, वो क्या कपड़े पहने, यह सब कुछ, सर, एकदम से तो नहीं बता सकती, लेकिन कोशिश चरूर वेरी उठी, तो चलो, हमारे साथ चलो, लेकिन पहले हम वहाँ जाते ही, जहाँ पर रिटा चुप के बैठी थी, बताओ, कहा पर देखा था तुम ने रिटा को, यही मिलर तक देखा था, भागते वह आई थी वो, उसके बात पता नहीं, यहाँ, जी यहाँ, सानके, गार दो अपनी आखे, देखो कोई सुराग मिलता है क्या, हाँ परड़ी? जया सार, चलो पहल जा, सार, आप रेक, जरा नजदी कहाँ, इक बात बता, रिटा के गायब होने से पहले यह पर उसके गायब होने के बाद, तुमने उन तीन गुंडों को यहां पर देखा था जेहां सर, मैंने गेट के बाहर तीन गुंडों को जाते हुए देखा था बाहर जाते हुए देखा था जेहां सर और कुछ याद आता है तुमको उनके बारे में सर वो बाहर जाते हुए बहुत गुस्से में थे गुस्से में थे? सर, शायद रीता नहीं मिली होगी इसलिए गुस्से में होगी हाँ, हो सकता है अच्छे ये बता हो लोग यह पर आये कैसे थे, उनके पस कुई गाड़ी वगेरा थी? नहीं सर ची, उनके पस कुई गाड़ी वगेरा नहीं थी ठीके, तुम यही पर रुखो बास, एक मस्ट हाँ सालुंके हाँ सालुंके यह देखो यहाँ पर यह यार यह तो यह उबनी का टुकड़ा लुगता है बिल्कूल यह किसी दुपट्टे का टुकड़ा है परास उदर आईए इदर यह किये इसे पहचानती है यार जी सर मैं इसे पहचानती हूँ ये रीटा के दुपट्टे का ही टुकड़ा है रीटा के दुपटे का? जी तो इसका मतलब यह भास के रीटा यही इन पत्थों पे बैठी होगी चुप करके और उसका इस दुपट्टा यहा फस गया और इस टुकड़ा फटके रह गया रभी किषी है? आप रभी चाहे? चाहे दॉर्ड़ उन तिनों गुंडों मेसे किसी एक क्योंगी सरा हाँ हो सकता है उन तिनों मेसे किसी एक क्योंगी अरेशी गर्फरेंड तो अपना फोन सुचाफ करके नाजाने कहा चुप कर बैठ कई है रवी का पता चल क्या है इस रवी से भूछते हैं श्यार इस से कुछ पता हूँ ये रवी का मिलेगा रवी से मिलना था में जी वो वहाँ बेठा है रवी आप रवी है न? जी हाँ मैं ही रवी हूँ आप लोग CID से हैं ना? हाँ, हमने तुमें पून किया था जी सर क्या बात करने वाले थे आप लोग हरीश के बारे में? वैसे वो बहुत दिनों से मिला नहीं मुझे सर मैंने उसका फोन कई बार ट्राइकिया लेकिन लगता ही नहीं है उसका खून हो गया है क्या? हरीश का खून? नहीं नहीं सर, क्या मजाक कर रहे हैं आप? रवी हम मजाक नहीं कर रहे हैं ये सच है मगर किसने मारा उसे? ये तो पता नहीं लेकिन किसी नहीं उसे गोली मारती है इसका मतलब हरीश सच कह रहा था क्या? क्या कह रहा था हरीश? दो दिन पहले मुझे से मिलने आया था सर कह रहा था एक कार चाहिए, अरजिन उसे औरंगाबाद छोड़ के जाना है अभी की अभी? औरंगाबाद छोड़ के जाना है? अभी की अभी? कोई शेहर छोड़ के जाने की बात कर रहा था? तो तुमने उसे पूछाने की बात क्या है? हाँ सर पूछा, कह रहा था जिन्दिगी से तंग आ गया है उसकी यूर्फरिंट का है? उसका नंबर नहीं लगा रहा कौन? रीटा? वो तो नहीं मालूम साहब हाँ, कुछ चिडियों की आवाज की बारे में बताया था जहाँ पे पहले वो रहते थे वहाँ पर बता कर लो क्या आप कुछ बता सते हो इन लोगों के बारे में? देखो ज़र अच्छी तरह देखो जानते हो इसे जानते हो इन लोगों को कौन है ये लोग? सर इन लोगों को तो मैं पहली बार देख रहा हूँ शायद चोटे-मोटे गुंडे है ये? ये ने, कोई चोटे-मोटे गुंडे नहीं है ये दौलताबाद के केले में जो भारकतमाता मंदीर है बहाँ पर ये एक लड़की का पीचा कर रहे थे अब पता नहीं? उस लड़की का क्या हुआ है? क्या उस लड़की को मार दिया इन लोगों ने? या फिर और भी कुछ हुआ है अमें वह से ये चेंड भी बिला है कुग और थे देखिये पैजानते हैं इसे? देखा है किसी के कले में? ये तो ये तो देखा है सर इसका है फिर? सर इन लोगों का कोई पता ठीका ना तो होता नहीं है हाँ एक बार मैंने इन लोगों को पगड़ा भी था तब ही पता चला था कि ये लोग इस तरह के पेंडेंट पहनते हैं तो क्या छोड़ दिया हुआ है? बहुत पहुचे हुए और खतरनाक लोग है सर देखिये कोई तो तरीका होगा ना इनके बारे में पता लगाने का सर तुम्हेरा कोई खबरी होगा? खबरी को पूछो शायद कोई अच्छी खबर मिल जाए हाँ सर खबरी है देखता हो उसे फोन करके जल्दी फोन करो हाँ सजीन बताओ अच्छा बता चल गया करा रहे वो लोग ठीक है बताते रहना आंको ओके हाँ क्या वा सर शजीन को बता चल गया है रिता के बारे में वो लोग दोनों भी शहर चोड़ना चाहते थे अब चाहर चोड़ने से पहले हरिश का खूर हो गया और अब वो लोग रिता के पीछे पड़े है साग उच्छफदा चला सर कबरी बता रहा है कि उन लोगों को गुलमंडी में देखा गया है गुलमंडी में? हाँ सर, उन लोगों ने वहाँ पर एक दुकानदार से पैसे चीने और उसे डराया भी है लेकिन वही लोग थे हैं? हाँ सर, वही हैं तो फिर चलो, गुलमंडी चलते हैं एक काम करो या असपोस इन दुकानों में जाकर के पूछो पूछो के उन्हों ने उन तीन गुनों को देखा है क्या और अगर देखा है तो पता लगा किस तर आप गया है वो हाँ सर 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 सब जगा पूछ रिया सर कोई भी इन गुन्नों को जाने के जिए तेहर है अच्या किसी किसम का डर तो निये इन दुकान दारों अच्यार मकर डर किस चीज का सर कोई जमेले में फसना निए जाता और पेचारे इन दुकानदारों की तो दोनों तरफ से मुसिबत होती है सर वो देखे सर वो आदमे ही सर जिन गुंडों को हम दून रहे सर वो नहीं मैं सही कहसे वे फ्रेदी जल्दी जाके उठाओ उसे लेकर आओ अले सुनो भई हमें आपसे कुछ पूछना है ताइम है के तुमरे बास तो सबरे से कोई मिला नहीं के पूछने के लिए नहीं मिला जो में पूछना है वो सिफ तुमें मालूम है पगवास करे हो क्या लगता है दुनिया से परिशान है हाँ भाईया हम तो परेजान हो गए रीटा को ढूंके ढूंटर से थंग गए तुमको मालूम है रीटा का मेलेगी कौन हो तुम CID से चारफ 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 यह वो आदमी सलो बता बता लड़की का है साब मुझे मालूमने साब लड़की का है जल्दी बताओ साब मुझे तो आडर मिलता है कौन देता आडर तुम्हे साब वो मुझे मालूमने मेरे साथियों को मालूमने साब कौने तुम्हारे साथी साब साब मुझे मालूमने प्राइब जल्दी जाके देखो, देखो कहा ते गोनी चेंदी भागे है सर, सर, यह तो मरगा है सर रवी बता रहा था कि रीटा और हरीश यहाँ पर मिलते थे अलीम अली सरोवार है कैसी जगा है मैंने तो यह भी सुना है कि बाहर देशों से पक्षियों के जानकार भी यहाँ आते इसलिए इन दोनों को यहाँ पर छुपने में असानी होती होगी वह देखो, वह सामने जो टावर है ना यहाँ छुपने में असानी भी होती होगी और यहाँ से सब कुछ दिखाई देता होगा कि कौन यहाँ से आ रहा है और कौन यहाँ से जा रहा है हम् चलो कौरो तुम लोग अगिवा थाना नहीं तो में माल डालूंगी तुम रीटा हो ना हाँ तुम लोग कौनो हम तुम्हे कुछ नहीं करेंगे नहीं तुम लोग जूड बोल रहे हो तुम लोग मुझे भी माल डालोगे जिसे हरीश को मारा था देखो ऐसा कुछ नहीं होगा तुम लोग सच में सी आईटी से हो हाँ देखो तुम्हे तुम्हे कोई नहीं मारेगा ला लाओ यह मुझे दे यह जो तीन गुंडे थे, जो आपके पीछे पड़े हुए थे और ये भी बताईए कि हरिश का खून क्यों किया उन्हें मुझे नहीं मालूम वो लोग कौन है बस पता नहीं अचारक से मेरा पीछा करने लग गए का बात के पीछा करने शरू कर दिया कोई नहीं कोई बात तो जरूर होगी याद करके पता यह क्या हुआ था भारत माता मंदिर और अंगाबाद रोड़ सब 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 जगे मेरे पीछे हैं वो लोग तुमने तुमने जानने की कोशिश ने की कि वो लोग तुमारा पीछा क्यों कर रहे है यह बताईए कि आपको याद है कि उन्होंने आपका पीछा करना कहां से शुरू किया था मैं घर में गई थी उसका स्केच बनाने बस तब ही से उसके अगले दिन से उन लोगों ने मेरा पीछा करना शुरू कर दिया तो ये घर कहा है ये बता सकती है आप रीटर ने ये जगा बता है थी ना रीटर ने ये जगा बता है थी ना? करता कोई नहीं है दर्माजा तोड़ना पड़ेगा यहां की लाइट तो जली भी है और कमरे में कोई दिखाई नहीं देना क्याम करते हैं तलाशे लिते हैं क्याई बता हैं क्या पुटिन करता है थाष एचाउस प्रूँ अजय को गला ANG पानल, कि लोगाई! इंवानल, कि अःटिया! लाश? हाँ, ए देखो, किसी मेंसे यहाँ पे कोई नहीं भारी है? क्या भी कॉन है, किसे से महाँ आदो, क्यों? यह तुम्हें भी सुच रहा हूँ, किसी महला किसने, एक काम करता हूँ, यही भी सर को फॉर्म करता हूँ सर, सर यहाँ भंगले में एक आपमी की लाश मिली है सर सर, जिस आदमी की लाश मिली है, यह तो बहुत बड़ा बिजनसमेन है औरंगाबाद का, इसका नाम सोहन कुमार है सर, हाँ पिछले कुछ दिनों से गायब था यह, गायब था? जी सर, तो कहीं इसे किड्नाप तो नहीं किया था? हाँ सर, लेकिन किसी भी तरह की कोई धमके बगएरा नहीं मिली थी, पुलिस भी इधर उदर भाग रही थी, इसे टूनने के लिए सर, इसका किड्नाप किसी मकसद की बज़ा से किया होगा, और मकसद पूरा ना होने पर, उसका फून कर दिया होगा मान दिया सची, नहीं किने, किसी को तो पता चलता कि यहां पर एक लाच लाकर रखी गई है सर, दरसल इस घर का मालिक यहां पर नहीं रहता, उसने कहीं और घर बना लिया है ओ, अच्छा, हाँ अबर से सोभन कुमार की मौत का, और रीटा का क्या संबंद हो सकता है सर, यह रीटा बता रही थी कि वो यहां पर स्केच बनाने आ रही थी हो सकता, उसने खून होते हुए देख लिया हो, और इस वज़ा से गुंड़े उसके पीशे बढ़े लेकिन अगर ऐसा होता तो, तो लड़की ने बताया क्यों नहीं किसी को, किसी को तो बताती वो, सर, ऐसा भी हो सकता है कि रीटा ने कुछ देखा ही ने हो, और उन गुंड़ों को लगा होगा, कि उसने उने खून करते हुए देख लिया है, और वो उसके पीछे पड़े जो लोग चो कोई भी है, बहुत ही चाला कैसा, और जो गुलमांडी भी हमने जैसे उनके साथी को पकड़ा, उनने उसे भी मार दिया, वही हो, लेकिन है कौन ये लोग, पॉल, हाँ, इस आपनी का फून यहां नहीं हुआ, क्या, यहां पर नहीं हुआ, तो फिर, इसका आज को यहां ला दो चुपा दिया है, तो फिर जरूर किसी ना किसी को तो पता चलना ही चाहिए, किसी ने तो देखा इओगा, इक बात और, इस आगने को मरे उए आठारा गंटे हो मैं अठारा गंटे आठारा एक चीजज़ हो ओखाले एक जिखाले को आणको प्लीड किया आणको प्लीड अबहु आणको इसकी पीट पर यह लाल रन की सुखी पपड़ी मिली, जन खाई ली पपड़ी मिली है, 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 ज देखो लाट, शेहर कहा है एक बड़ा बिजनिस में है, सोहन कुमार, किडनाप होता है, फिर उसकी लाश मिलती है यहाँ इस घर में इस अदमा दी में है, इसका खूल होता है 18 गंटे पहले कहीं आओ, मगर लाश मिलती है यहाँ पर, कि क्या चक्कर है, और तब और, यह रीट जिसे स्केच बनाने का शौक है, उसका सोहन कुमार के खूल से, कोई न पूई तो चक्करज़ू है, समगे, चक्करज़ू है सर, लाश के जूते के नीचे से, एक आगस का टुकड़ा मेलाई से मुनसिपाल्टी का एक डंपिंग ग्राउंड है, जहाँ पर पुरानी बसे पड़ी रहती है, मुनिसिपल डंपिंग ग्राउंड है, जहाँ पर पुरानी बसे पड़ी रहती है, मुनिसिपल डंपिंग ग्राउंड, जहाँ पर पुरानी बसे पड़ी रहती है, बस का टिके सबस्टेंट तो आ गया, अब ये कैसे पता चलेगा किछर, वो है कहां और कितने लोग, उने हरेक पे नदर अखो जरा भी गड़बड लगी, तो एक दूसरों को बताते रहे ना, हाँ, हाँ, जाओ. कर दो क्टाओ겠 रहழ थे कर दोना आखो ही णरे लाला बाता है का फंब ये मुना लोगा ही जान यार वोग जाओता है... कि अरे कहां रहे अभी तक आया क्यों नहीं वो बस बहुत हो गया अगर को नहीं आया तो अरे आजाएगा थोड़ी देर और देख लेते हैं आजाएगा क्या आएगा कब आएगा जब CID हमको दोबोश लेगी तब आएगा क्या CID यहां आई नहीं सकती क्या CID यहां आने सकती क्योंकि जिसकी वज़े से आप उन पकड़ जाने वाले थे उसी को आप उनने मार दिया है हाहाहा CID यहां तक कैसे पहुचेगी यार पता नहीं किसने उने और अंगाबाद में बुला लिया हाह यार सही बोल रहा है तुछ हाहा हाँ तुम लोग चल आगया वो चल आगया में अरे क्यास आप कितना टाइम लगा है आप लोगोंने जल्दी से पैसा निकालो और वो भी तीन खून का पैसा चाहिए तीन खून का पैसा एक तो CID यहां पहुच चुकी है और CID के हाथ लगए न हम लोग तो अगला पिछला हिसाब बराबर कुत्ते की महत मरेंगे हम क्योंकि CID की आग फैली हुई है पता नहीं किस ने बुलाया मुंबई से और अंगाबाद नहीं क्या मुझे! कियाने होगा लेकिन करवा तो है ना? क्यो? बता क्यों कर रहे थे तुम्हें यह सब? क्या मस्द है तुम्हारा? वोटो मझे एक एक कुछे कुछे कुछ नहीं हो? तुम लोग मुझे चांद नहीं हो? बहुन उमर! बाद में क्यों? अब ही देख ले! पूरे मार्केट पे राज करना चाहाता सुर्ट इसलिए मैंने मेरे रास्ते काटा हटा दिया का कि मार्केट में मेरा ही डंका बजे अच्छा! अर वो लड़की? उसका पीचा क्यों कर रहे थे तुम लोग? साहब! साहब गलती होगे साहब! साहब उस उस बिजनस्मेन को मारने के बाद उसके लाश को वहाँ चुपा रहे थे! उस वक्तु लड़की वही पे थी, जो स्केज बना रही थी वहाँ! हाँ साहब! हाँ मैं लगा सार, हमको उस लड़की ने मारते वक्त देख लिया, इसलिए उसका पीचा कर रहे थे! दो दो खून किये तुम लोगों ने अपने फाइदे के लिए! गलती होगे साहब! अब जेल में सड़ते बैठना, फासी का ओर्डर आ देबना!